दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हैंड टूल से रिलेटेड 50 प्रश्नों का एक टॉपिक था, टेस्ट लिया था और इसका पार्ट फर्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 25 तक सॉल्यूशन वीडियो डाल दिया था। आज की इस वीडियो में अपने क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर 50 तक के सभी आंसर होंगे, यानी वीडियो में कुल 25 प्रश्न आपको मिलने वाले हैं। प्रत्येक प्रश्न को विस्तार सहित व्याख्या करेंगे, कारण सहित आपको उसका उत्तर बताएँगे। सभी प्रश्नों को लास्ट तक आप जरूर देखें। क्वेश्चन अच्छे लगे, एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अपने दोस्तों को भी आगे इसे फॉरवर्ड ज़रूर करें। आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वैसे ऑनलाइन टेस्ट का पार्ट है ये और 50 क्वेश्चन का एक सिंगल टेस्ट लिया था जिसके 25-25 प्रश्नों के दो पार्ट में आंसर की डाल रहे हैं और इसके 25 प्रश्न सोल्व हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में अपन क्वेश्चन नंबर 26 से बात करेंगे। चलिए दोस्तों क्वेश्चन से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है कि स्मूथ हेक्सा में दांतों की पिच कितनी होती है। दो एडजेसेंट टीथ यानी संगत जो दांते होते हैं उनके बीच की दूरी को पिच कहा जाता है। हेक्सा होती है अलग-अलग तरह की, जैसे स्मूथ, रफ और मीडियम साइज की भी होती है। तो जो बिल्कुल स्मूथ हेक्सा होती है इसमें छोटे दांते होते हैं और इनकी पिच बहुत छोटी होती है, 0.8 एम एम की पिच इनकी होती है। इसी तरह से यदि रफ की बात मैं करूं तो 1.8 एम एम होता है और मीडियम जो है इसमें 1 से लेकर के 1.4 एम एम तक दांतों की पिच होती है। याद रखना पिच बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। दो संगत दांतों के बीच की दूरी को पिच कहा जाता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है हेक्सा ब्लेड में पिच से क्या आशय है। तो खैर ये क्वेश्चन ही आ गया तो इसको अच्छे से आप याद रखना। पेपर में क्वेश्चन यूँ भी आ सकता है कि दो संगत दांतों के बीच की दूरी को हेक्सा ब्लेड में क्या कहा जाता है, तो उसको हम पिच बोलते हैं। इसी तरह से स्क्रू में जो थ्रेड होती है उनमें भी दो थ्रेड के बीच में जो दूरी होती है उसको पिच कहते हैं और उसको हम थ्रेड पिच या स्क्रू पिच के नाम से जानते हैं। अपने इस 27वें प्रश्न का उत्तर भी ए रहेगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा हैमर का प्रकार नहीं है। हथौड़ा जिसको बोलते हैं, हथौड़े होते हैं तीन तरह के और ये अपने कार्य के आधार पर उपयोग किए जाएँगे। जैसे बाल पिन हैमर हो गया, क्रॉस पिन हैमर हो गया और स्ट्रेट पिन हैमर हो गया। होलो पिन के नाम से कोई हैमर नहीं होता है। तीन तरह के हैं, बाल पिन, क्रॉस पिन और स्ट्रेट पिन।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है the standard range of wire gauge, जो एस डब्ल्यू जी होता है, पूरा नाम स्टैंडर्ड वायर गेज होता है, इसकी रेंज पूछी गई थी अपन से। तो ये जीरो से लेकर thirty six S W G तक मेजरमेंट देता है। थर्टी सिक्स इसमें सबसे न्यूनतम साइज कहलाता है और जीरो इसमें मैक्सिमम साइज कहलाता है। यानी जीरो साइज की कोई वायर अगर है तो वो सबसे अधिक मोटी है, और छत्तीस साइज की कोई यदि, यानी छत्तीस गेज की कोई वायर है तो वो सबसे पतली वायर मानी जाती है। सामान्यतः कॉपर की जितनी भी अपनी वायर होती है वो इसी रेंज में आ जाती है, इसलिए जो गेज से मापन अपन करते हैं, क्योंकि इनका एमएम के साथ कोई डायरेक्ट रिलेशन तो है नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा मान एमएम में आ जाता है, इसलिए जीरो से छत्तीस के बीच में लगभग सारे एमएम की वैल्यू भी कवर कर लेता है। ए ऑप्शन रहेगा जीरो से छत्तीस एस डब्ल्यू जी। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि आमतौर पर तंग स्थानों में निचोड़ने, मोड़ने और लूप करने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम? यानी किसी तार को अपने कंप्रेस करना है, दबाना है, तो इन सब के लिए अपन देखो तंग स्थान यानी छोटी जगह है तो इन पर अपन लॉन्ग नोज प्लायर का उपयोग करेंगे, क्योंकि अगर उसके लॉन्ग नोज प्लायर का मतलब है जो आगे का सिस्टम जो होल्ड करने के काम आता है वो लंबा है, तो वो उस छोटी जगह पर ईजिली पहुंच जाता है, और वो थोड़ा सा लंबा होने की वजह से क्या पतला भी होता है, तो ईजिली वो उस जगह पर पहुंच जाता है। कॉम्बिनेशन प्लायर वहाँ कभी काम में नहीं आ सकता। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि कंड्यूट और जीआई गैल्वेनाइज्ड आयरन के पाइप को कसने और खोलने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे? देखो पाइप है, इसको खोलना है और कसना है तो इसके लिए पाइप रिंच का ही उपयोग करेंगे। एडजस्टेबल रिंच एक अलग चीज़ होती है, पाइप रिंच अलग होता है जो पाइप खोलने के ही काम आता है, और स्पैनर सेट जो होता है ये नट बोल्ट खोलने और कसने के काम आता है। कम्बिनेशन प्लायर तो वायर को जॉइंट करने, काटने, छीलने के काम आता है। इस क्वेश्चन का आंसर अपना ए होगा, पाइप रिंच आएगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि कटिंग टूल जो होते हैं उनकी सामग्री का विकास का आरोही क्रम, आरोही बोलते हैं बढ़ते क्रम को, यानी जो कटिंग टूल जितने भी थे उनमें सबसे पहले कौन था और वर्तमान में कौन है, राइट। देखो सबसे, सबसे जो पहले कटिंग टूल थे वो है स्टोन, यानी पत्थर के कटिंग टूल होते थे, वर्तमान में स्टील के हैं। तो स्टोन से शुरू होकर स्टील पर ख़त्म होने वाला ए ऑप्शन ही है। तो सबसे पहले स्टोन यानी पत्थर के कटिंग टूल होते थे, फिर कांसा यानी ब्रॉन्ज के बनने शुरू हो गए, और कंपेरेटिवली ब्रॉन्ज महंगा पड़ता है इसलिए फिर लोहे के बनाने शुरू कर दिए, और अभी अपने स्टील के होते हैं, हाई स्पीड स्टील के बनते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर अपना ए रहेगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि धातु के चादर को काटने में प्रयुक्त टूल क्या है? तो धातु की चादरें काटने के लिए जो प्रयोग करते हैं उसको सनिप बोलते हैं, कैंची के जैसी आकृति इसकी होती है। धातुओं के टुकड़े अगर काटने होते तब अपन हेक्सा करते। टेनन सा जो होती है ये लकड़ी काटने के काम आता है।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि the angle of counter sinking bit. Counter sinking bit होता है कि जब आप ड्रिल का उपयोग करते हुए कोई होल करते हैं तो उस पर जो थ्रेड सा या यूँ कहूँ कि वो मेटल्स का जो मटेरियल आता है उसको हटाने के लिए क्या होता है कि एक दो राउंड रिवर्स डायरेक्शन में भी दिए जाते हैं, इसको बोलते हैं काउंटर सिंकिंग बिट। और कहते हैं कि इस बिट का कोण या तो 60 डिग्री का होगा या 82 डिग्री का होगा, यानी 60 या 82 डिग्री का इसका कोण होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि स्टील रूल किस धातु का होता है? स्टेनलेस स्टील का बनता है ये, और स्टील का पैमाना बोलते हैं। सामान्यतः 30 सेंटीमीटर का स्टील रूल अपन काम में लेते हैं और मिनिमम कैलिब्रेशन 0.5 एम एम तक होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, धातु की चादर पर किसका उपयोग किया जाता है? यानी धातु की पतली चादरें हैं, उनको यदि हम सीधा करना चाहते हैं तो ध्यान रखना इनमें लकड़ी वाले हैमर का उपयोग करते हैं और लकड़ी वाले हैमर को मेलेट कहा जाता है। ये ध्यान रखना, लोहे वाले हैमर जो भी होते हैं इनको धातु की चादरों पर उपयोग नहीं करते हम, इनके लिए मेलेट आता है, लकड़ी का बना होता है, इसी का उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका वर्गीकरण कट के अनुसार किया जाता है? कट के आधार पर होती है दो, फाइल और चीजल। यानी जो रेती होती है और जो छेनी होती है वो कट के आधार पर होती है। जैसे रेती में आता है single cut, double cut, chisel में भी आता है जैसे राउंड और फ्लैट चीजल। तो कट के अकॉर्डिंग रेती और छेनी, ए ऑप्शन आएगा। अगला क्वेश्चन है, वायर स्ट्रिपर का क्या उद्देश्य है या क्या उपयोग है? तो नाम से ही पता लग रहा है, वायर को स्ट्राइप करना, स्ट्राइप का मतलब होता है छीलना। तार से जब हमें इंसुलेशन रिमूव करना हो, इंसुलेशन हटाना हो, तो वायर स्ट्रिपर का उपयोग हम करते हैं। तार पर लग लगाने के लिए हम क्रिम्पिंग टूल का उपयोग करते हैं। तार काटने के लिए कटिंग प्लायर या फिर इलेक्ट्रिशियन चाकू का उपयोग हम कर सकते हैं। और तार को जॉइंट करना है तो इसके लिए या तो सोल्डरिंग या फिर क्रिम्पिंग टूल, वो भी दो तारों को जॉइंट करने के लिए क्रिम्प कर सकता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि चाकू से तार का इंसुलेशन हटाते समय रेक का कोण कितना होना चाहिए? देखो रेक का एंगल 30 डिग्री होना चाहिए। वैसे तो 10 से लेकर के 30 डिग्री तक होता है, अलग-अलग वैल्यूएशन में होता है, लेकिन सामान्यतः रेक का कोण 30 डिग्री ही होता है। बीच में वो कटिंग एंगल आता है तो वो 20 डिग्री के आसपास होता है। क्वेश्चन का आंसर सी रहेगा, बी रहेगा, 30 डिग्री रेक एंगल का मान होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, हेक्सा ब्लेड किस धातु से बनता है? Hexa blade high speed steel का भी होता है और एलो स्टील का भी हो सकता है। क्वेश्चन का आंसर अपना सी होगा, ए एंड बी बोथ, यानी इन दोनों में से हम किसी का भी बना सकते हैं। Mostly cutting tool high speed steel के ही बनते हैं, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि वक्र खांचों को काटने के लिए किस प्रकार की चीजल का उपयोग हम करते हैं?
इंग्लिश में इसको कर्व कट के नाम से जाना जाता है। तो कर्व कट जो होते हैं उसमें कर्व की आकृति के जैसा ही हमें चीजल का आकृति चाहिए, तो ए आएगा इसका हाफ राउंड चीजल जो होती है वो अपन कर्व कट में काम में लेते हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका उपयोग तार को मोड़ने, काटने और इंसुलेशन हटाने के लिए कर सकते हैं। देखो इतने सारे काम है तो ये तो कॉम्बिनेशन प्लायर ही कर सकता है। स्क्रू ड्राइवर तो वैसे नहीं आएगा, क्रिम्पिंग टूल लग लगाने के काम आता है, हैमर हम सब जानते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर अपना ए होगा, कॉम्बिनेशन प्लायर ऑप्शन रहेगा। अगला क्वेश्चन है नियॉन टेस्टर के द्वारा क्या जांचा जाता है। तो नियॉन टेस्टर फेज जांचने के काम आता है और 500 वोल्ट तक हम डायरेक्ट इसका उपयोग कर सकते हैं, यानी ये हमें यूँ बताता है कि इसमें फेज आ रहा है कि नहीं। अगला अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से किस पिच में हेक्सा उपलब्ध नहीं है। हेक्सा में प्रत्येक 25 एम एम पर कितने दांते होंगे इसके अनुसार वर्गीकरण किया जाता है। हेक्सा आती है 14, 18, 24 और 32, इन चार रेंज में सबसे ज़्यादा हेक्सा होती है जो कॉमनली हर जगह प्रोवाइड हो जाती है। तो अपने ऑप्शन डी रहेगा कि 34 टीथ प्रति 25 एम एम इस रेंज में कोई हेक्सा नहीं होती है। 14 वाली है, 18, 24 और 32, चार प्रकार की हेक्सा हमें देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कट के आधार पर रेती का प्रकार नहीं है, फाइल का प्रकार। देखो रास्प कट होती है, सिंगल कट होती है, डबल कट होती है, फ्लैट फाइल नहीं है। ये फाइल तो जैसे फ्लैट, राउंड इस तरह की कैटेगरी में आ गई जो कार्य के आधार पर उपयोग में ली जाती है। क्वेश्चन का आंसर सी होगा, फ्लैट फाइल कट के आधार पर फाइल का या रेती का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि जब भी हम एक तार का इंसुलेशन हटाते हैं इलेक्ट्रिशियन नाइफ का उपयोग करते हुए, चाकू का उपयोग करते हुए, और रेक एंगल का मान यदि मैंने बताया 30 डिग्री होना चाहिए, यदि हम 30 डिग्री से बढ़ा करके आगे की ओर चलते हैं और एक एक डिग्री बढ़ाते हैं तो उस पर लगने वाली कटिंग पावर एक परसेंट के लगभग घटती जाएगी, कम होती जाएगी। एक एक डिग्री मान बढ़ेगा, एक परसेंट पावर कम होती जाएगी comparison with previous power. Last तुलनात्मक शक्ति से बात करेंगे तो एक परसेंट कम हो जाएगी। और नियॉन टेस्टर को कहाँ तक उपयोग में ले सकते हैं, तो 500 वोल्ट तक नियॉन टेस्टर काम में आता है, डायरेक्ट लाइव सप्लाई पर इसका उपयोग हम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पतले गेज के धातु की जो चादर होती है उनके किनारे बहुत तीखे होते हैं, शार्प होते हैं, उनको जब भी हैंडलिंग करते हैं तो चोट ना लग जाए इसके लिए उन किनारों पर हेम का उपयोग करते हैं। हेम होती है धातु का अलग से लगाया हुआ टुकड़ा जो उन किनारों पर लगा दिया जाता है साइड में, हेम बोलते हैं इनको। क्वेश्चन का आंसर अपना ए होगा।
और नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि डबल कट फ़ाइल का उपयोग किसमें करते हैं? डबल कट का मतलब होता है जो रहती है वो दोनों तरफ आगे और यानी फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों डायरेक्शन में जब वो मूव करेगी तो मटेरियल को हटाएगी। तो ये हार्ड मटेरियल के लिए काम में लेते हैं, जैसे स्टील, ब्रास, ब्रॉन्ज इनके लिए। ठीक है, टिन, लेड, एल्यूमिनियम इनके लिए सिंगल कट काफ़ी होती है। क्वेश्चन का आंसर ए होगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, एक तार के व्यास को किससे नापा जा सकता है? तार का व्यास दो तरीके से मापा जाता है, एक तो वायर गेज से, दूसरा माइक्रोमीटर से। ठीक है, तो क्वेश्चन का आंसर अपना बी रहेगा, वायर गेज का उपयोग हम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे 25 प्रश्न आज के वीडियो के। यदि आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा तो उसको भी ज़रूर देखें, क्योंकि नंबर वन से लेकर 25 तक क्वेश्चन आपको उस वीडियो में भी देखने को मिलेंगे। यदि क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को भी आगे फॉरवर्ड करें। आप यदि चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।